को लेकर बड़ा बयान दिया। उन्होंने बिहार के शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर को बर्खास्त किए जाने की मांग की। Zee Bihar jharkhand के साथ बातचीत में कहा कि नीतीश सरकार अल्पमत में है और तेजस्वी के इशारे के बिना कोई काम नहीं कर सकते। पशुपति पारस ने बिहार में गठबंधन की सरकार से के जल्द ही चले जाने का दावा किया है।
भगवान राम का रामचरितमानस जब लिखा गया हुआ था तब कभी नहीं सोचा गया होगा कि कलयुग में इस तरह से उसको लेकर सवाल खड़े होंगे। लेकिन बिहार के शिक्षा मंत्री ने जिस तरह से और आरजेडी के कई नेताओं ने सवाल खड़ा किया है, अब उसको लेकर बिहार में राजनीति शुरू हो गई है। हमारे साथ केंद्र सरकार के मंत्री पशुपति पारस जी हैं। पशुपति पारस जी, रामचरितमानस को लेकर जिस तरह से शिक्षा मंत्री का बयान आया है, उसको आपकी पार्टी या आप कैसे देखते हैं?
देखिए, पूरे बिहार की जनता देख रही है।
डिजिटल मार्केटिंग को सीखकर आपके प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को दुनिया को बेचना चाहते हैं तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड करें। डिजिटल मार्केटिंग का एक्सपर्ट बने।
और ये जो बयान है ये बिल्कुल ही गलत बयान है। और देखिए, शिक्षा मंत्री को कम से कम संविधान का, महाभारत का ज्ञान होना चाहिए।
रामायण का?
अरे महाभारत में ही रामायण भी आ गया, महाभारत हो चाहे संविधान हो, ये होना चाहिए। लेकिन अभी ऐसे शिक्षा मंत्री जी को बनाया गया, ऐसे शिक्षा मंत्री हैं जिनको न संविधान का ज्ञान है, न महाभारत का ज्ञान है, न रामायण का ज्ञान है। इसलिए मेरी हमारी अपनी राय है, बिहार के हित के लिए निश्चित रूप से ऐसे शिक्षा मंत्री को तुरंत बर्खास्त कर देना चाहिए।
उपेंद्र कुशवाहा की बात की जाए चाहे या जगदानंद सिंह की बात की जाए और कई नेताओं की बात की जाए, आपस में जेडीयू और ये आरजेडी के नेताओं के बीच बयानबाजी है, शिवानंद तिवारी भी हैं, बयानबाजी काफ़ी तेज हो गई है।
देखिए, ये तो बेमेल गठबंधन है। आप देखिएगा कि 2015 में नीतीश जी इसी आरजेडी गठबंधन में गए थे और फिर 2017 में गठबंधन छोड़ के फिर एनडीए गठबंधन में आ गए थे और बोले थे कि मैं जब तक राजनीति में रहूँगा फिर दोबारे मैं आरजेडी गठबंधन में नहीं जाऊँगा, लेकिन फिर चले गए। तो ये बेमेल गठबंधन है और बिहार की जनता ने मैंडेट दिया, वोट दिया है एनडीए गठबंधन को, न कि आरजेडी गठबंधन को वोट दिया। और छलांग मार के चले गए आरजेडी गठबंधन में। उनकी अब क्या मजबूरी रही होगी मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन ये सरकार टिकने वाली नहीं है, न ये गठबंधन अस्थायी रहने वाला।
तो साफ तौर पे पशुपति पारस का दावा है कि ये सरकार जो है महागठबंधन के बिहार में चल रही है वो ज़्यादा दिन चलने वाली नहीं है। अब देखना यह है कि आने वाले समय में पशुपति पारस जो केंद्रीय मंत्री हैं उनका दावा कितना सत्य साबित होता है।
डिजिटल मार्केटिंग को सीखकर आपके प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को दुनिया को बेचना चाहते हैं तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड करें। डिजिटल मार्केटिंग का एक्सपर्ट बने।